Hello friends, welcome to competitive exam learning channel. यदि आज की वीडियो पसंद आती है तो शेयर करें, फ्रेंड्स में लाइक करें, चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में आप स्टडी करने जा रहे हैं electroplating, विद्युत लेपन क्या होता है। जब हमें किसी एक मेटल पर दूसरी मेटल की लेयर चढ़ानी होती है और उसको अगर हम इलेक्ट्रिक करंट पास करके कहेंगे तो ये प्रोसेस हो गया electroplating. जैसे कि यदि कोई आयरन का आर्टिकल है और आपको उसे कॉपर का शो करना है तो कॉपर की electroplating करेंगे। इसी तरह से अगर कॉपर का या किसी और मेटल का वस्तु है और उस पर आपको सिल्वर की, गोल्ड की, प्लेटिनम की लेयर चढ़ानी है तो इसे हम electroplating के थ्रू करते हैं। So electroplating is very much useful और इसे हम यूज़ करते हैं ऑर्नामेंट्स को बनाने में। जैसे गोल्ड है, कॉस्टली है, तो हम कम कॉस्ट के मेटल पर गोल्ड की electroplating करते हैं और जिससे हमें ये लगता है कि ये गोल्ड का है। जैसे कि मार्केट में आजकल एक ग्राम की jewellery आती है तो ये electroplating के थ्रू ही बनती है। इसके अलावा मेटल्स को कोरोजन से बचाने के लिए भी हम electroplating का यूज़ करते हैं। तो डिप-, इसके लिए हमें करना क्या-क्या है, एक ग्लास का आपको सेल बनाना है तो जार लेंगे ग्लास का, उसमें हम मेटल लेंगे जो कि जिसको, अ, हमें जैसे कॉपर की प्लेटिंग करनी है तो कॉपर मेटल की प्लेट लेंगे और इसे हम बैटरी के पॉजिटिव एंड से जोड़कर एनोड बना लेंगे। जिस मेटल पर, जिस आर्टिकल पर हमें लेयर चढ़ानी है उसे हम बैटरी के नेगेटिव एंड से जोड़कर कैथोड बना देंगे। साथ में हम जैसे कि अगर कॉपर की प्लेटिंग कर रहे हैं तो कॉपर का सॉल्ट लेंगे, सिल्वर की ले रहे हैं तो सिल्वर का सॉल्ट लेंगे और अगर गोल्ड की प्लेटिंग कर रहे हैं तो गोल्ड का सॉल्ट लेकर उसका हम इलेक्ट्रोलाइट बनाएंगे। जैसे यहाँ पर मैं आपको पिक दिखा रही हूँ, कॉपर की electroplating की गई है तो हमने कॉपर सल्फेट को वाटर में डिसॉल्व कर कर इलेक्ट्रोलाइट बनाया है। अब जब हम करंट पास करते हैं तो कॉपर के ions, copper ions, cations copper plate से निकलकर सॉल्यूशन से होते हुए इस आयरन के आर्टिकल पर कलेक्ट हो जाएंगे और थोड़ी देर बाद आयरन की जो आर्टिकल है वो हमें ऐसा लगेगा जैसे कि ये कॉपर का आर्टिकल है। आज की वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Thank you.